ओम श्री गणेशाय नमः। श्री स्कंदाय नमः। गौरी सुताय युगल पुत्राय नमः। बंधुओं, नवरात्र में पांचवा दिन जो है भगवती स्कंद माता के नाम समर्पित है। पांचवें दिन स्कंद माता का पूजन अर्चन किया जाता है। स्कंद माता कौन है? यह भी पार्वती जी हैं। प्रकारांतर से नौवें दिन जो है भगवती पार्वती की ही पूजन होती है। हमने देखा प्रथम दिन शैलपुत्री के रूप में, कन्या के रूप में हिमगिरी के यहाँ पर जन्म लिया। इसके बाद में उन्होंने तपस्या की, तपस्यारणी हुई और उसके बाद उनका विवाह हुआ। विवाह के बाद में आप देखा हमने कूष्मांडा का रूप देखा, चन्द्रघण्टा का देखा और अब देव भगवती जो है अपनो विवाह के बाद में जब उनके यहाँ पर पुत्र हुआ, स्कंद पुत्र हुआ, बड़ा पुत्र गणेश जी के बड़े भाई, तब उनका नाम जो है स्कंद माता नाम पड़ा। और कहीं कहीं कथा ऐसी आती है कि इंद्रदेव ने स्कंद को, यानी कि स्वामी कार्तिक जिनका नाम है, उन्हें कुमार भी कहा जाता है, उन्हें जब परेशान किया तो माँ की ममता जो है वो पुत्र को कभी दुखी नहीं देख सकती। माँ को बड़ा क्रोध आया और गोद में बैठा लिया माँ को, और इंद्र पर बड़ा क्रोध किया। तब कहते हैं इंद्र ने माँ की स्तुति की। स्कंद माता के रूप में जब इंद्र ने स्तुति की तब से जो है स्कंद माता नाम भगवती का हुआ। और स्कंद यानी कि स्वामी कार्तिक जिनके छह मुख हैं, और गणेश जी का आप जानते ही हैं, उनके जो छोटे भाई हैं उनका गणेश का, उनका जो है गजानन का मतलब हाथी का मुख है उनका, हाथी का ही गजानन कहलाते हैं हाथी का मुख होने के कारण। देखो बड़ी एक रोचक कथा है भाई इन पुत्रों की। स्कंद माता के आ, जो पुत्र हैं स्कंद और गणेश हैं, कहते हैं एक बार दोनों माता पिता के पास आ गए और कहने लगे कि भाई हम तो अपनी शादी कराएंगे। और भगवान भी बड़े कौतकी हैं, उनको पास में बिठाया और धीरे से कहने लगा, अच्छा बेटा सुनो, जो बेटा हमारा, जो पुत्र हमारा सबसे पहले पृथ्वी की परिक्रमा करके आ जाएगा, उसकी शादी पहले कर देंगे। और कथा तक ऐसी कथा आती है कि भाई अब आप सब जानते हैं गणेश जी के तो आ, सवारी जो है चूहा है, और स्वामी कार्तिक की मयूर। तो स्वामी कार्तिक ने सोचा कि अरे मयूर पर बैठ करके उड़ करके चला जाऊंगा, अब अभी आता हूँ करके परिक्रमा में क्या होता है। बोले नहीं सात परिक्रमा करना है। बोले सात ही परिक्रमा कर आऊँगा पिताजी। और वह वो तो बैठ के उड़ गया। अब इधर रह गए गणेश जी अपने चूहे पे बैठ करके कहते हैं चल दिए, धीरे धीरे चल दिए।
और भैया नारद जी भी बड़े कौतकी हैं, ऐसे समय पर ज़रूर मिल जाते हैं। रास्ते में नारद जी मिल गए। नारद जी ने पूछा, अरे भाई गणेश जी बड़े भागते भागते चूहे को भगाते हुए कहाँ जा रहे हो भाई? अरे उनके महाराज मैं अभी फुर्सत में नहीं हूँ, बताइए हमारे बड़े भैया यहाँ से निकले कि नहीं निकले? मुझे परिक्रमा में जाना है। पिताजी ने कहा है कि जो पहले परिक्रमा करके आएगा उसकी जो है शादी कर दी जाएगी सबसे पहले। और हंसने लगे, अरे नारद जी हंसने लगे कि अरे बेटा, अरे गणेश सुनो, तुम कब पहुंचोगे? तुम वो तुम एक परिक्रमा भी नहीं लगा पाओगे, वो साथ ही परिक्रमा लगा देगा। सुनो एक उपाय हम जरूर बताते हैं हम्म तुमको। बोले क्या? बोले देखो माता पिता में सारा ब्रह्मांड समाहित है, सारी पृथ्वी समाहित है, सारा संसार समाहित है। तुम तो चुपचाप जाओ, अपने माता पिता की परिक्रमा करो, उनको पूजन करो और हाथ जोड़कर कहना शादी कर दो, बस इतनी सी बात। और यदि वो कहने लगे तो कहना पिताजी आप ही तो कहते हैं कि माता पिता के अंतर्गत सारा संसार है। तो बंधुओं ये जो कथा है ना, ये कथा के माध्यम से प्राणियों के लिए, हम मनुष्यों के लिए एक शिक्षा दी गई है कि भैया माता पिता पहले हैं और उसके बाद सारे संसार के जितने तीर्थ हैं, सारे देवता वो बाद में हैं। पहले देवता हमारे जो हैं, पहले भगवान हमारे माता पिता हैं। देखिए ये कथानक ये बताता है हमको। तो आप लोग क्या हुआ आगे हम कथा सुनाते हैं आपको आ, कि ये तो घूम चले गए भाई परिक्रमा देने के लिए, और इधर गणेश जी आए और अपने माता पिता के सामने दोनों को बिठा ला। बोले आइए आप पिताजी, पिताजी जरा एक बार मम्मी के पास में बैठिए। दोनों को बिठा ला, बिठा करके प्रणाम किया और प्रणाम करके सात बार परिक्रमा की और परिक्रमा करके हाथ जोड़कर कहने लगे पिताजी आप हमारी अब शादी कर दीजिए। और पिताजी मुस्कुराने लगे, क्यों भाई गणेश, अरे तुम परिक्रमा करके आओ भाई, देखो तुम्हारा बड़ा भाई गया हुआ है, अभी नहीं लौटा है वो। नहीं भाई, तो बोले देखो आ, पिताजी आप ही तो कहते हैं हैं कि भाई माता पिता में सारा संसार निहित है, पृथ्वी और ब्रह्मांड सारा, हम्म तो आपकी मैंने परिक्रमा की, बताओ पृथ्वी परिक्रमा हुई कि नहीं हुई है? और कहते हैं कि भैया उन दोनों की और गणेश जी की शादी कर दी। और शादी भी कैसी की है, रिद्धि सिद्धि नाम की दो पत्नियां, हम्म दो दो शादी कर दी एक के संगे, दो शादी हो गई गणेश जी की। और अभी उनका पता ही नहीं है किनका, मयूर वाहन श्री स्वामी कार्तिक जी वे घूम रहे हैं अपने, वो जैसे तैसे बताते, जब परिक्रमा करके आए तब तक गणेश जी के यहाँ बाले बच्चे हो गए थे। अब आप शायद आप लोग जानते होंगे, हर एक घर के सामने जो है शुभ और लाभ लिखा रहता है। भैया शुभ लाभ जो है ना, ये गणेश जी के पुत्र माने जाते हैं। हम्म तो अब जो ही लौट करके आए और उसके बाद में जब गणेश स्वामी कार्तिक को पता ही चल गया और रास्ते में ही बता दिया। नारद जी फिर बड़े कौत की है, नारद जी रास्ते में मिल गए और माता पिता के पास ही आने दिया। अरे बोले स्वामी कार्तिक, स्वामी कार्तिक कहाँ जा रहे हो? अरे बोले महाराज हमारे भाई के बताओ, छोटे भाई अभी आए कि नहीं आए? अरे भैया तुम्हारे भाई ने शादी करा ली, दो दो बच्चे होंगे, तुम्हारे साथ बड़ी बेईमानी हुई, तुम्हारे माता पिता ने बड़ा तुम्हारे साथ में धोखा धोखा किया है। नारद जी तो उलझाने वाले हैं, आप जानते ही। और भैया कहते हैं कि नाराज हो गए स्कंद, तो पुत्र को और जाकर के महेंद्र पर्वत पे जाकर के तपस्या करने लगे, वहीं चले गए। और उन्होंने देखिए उन्होंने संकल्प ले लिया कि मैं शादी ही नहीं कराऊंगा। तो भैया गणेश जी के तो दो दो पत्नियां हैं और उनके बड़े भैया जो हैं वे फिर कुंवारे ही हैं, उन्होंने शादी नहीं की। तो अब कहते हैं कि जब नाराज़ हो गए वो जाके महेंद्र पर्वत पे घर लौट के नहीं आए, तब माता पिता उन्हें मनाने के लिए वहाँ पहुँचे और उसको गोद में बैठा करके मनाया। भैया बेटा कितना ही बड़ा हो जाए माँ के लिए तो बच्चा ही होता है। हम्म, तो इसलिए माँ के प्रति विशेष स्नेह बता, माँ का विशेष स्नेह जो है पुत्र के प्रति प्रदर्शित किया गया है, इसलिए माता को स्कंद माता कहा गया है। और भैया स्कंद माता का भी वही पूजन का विधान है। इनके पूजन से इनके जो अपनी स्तुति है, इनका जो ध्यान किया जाता है ना, उस ध्यान में अंतिम शब्द आता है यशस्वी। देखिए मैं आपको ध्यान का मंत्र सुना रहा हूँ भगवती का। आ, क्या है कि सिंहासन गता नित्यम, सिंहासन गता नित्यम पद्मांचित कराद्वया सुविधा अस्तु सदा देवी स्कंद माता यशस्वी। हे माता स्कंद माता, आप जो है नित्य सिंहासन पर विराजमान रहती हैं और दोनों हाथों में आपके कमल का फूल हैं। आप शुभ देने वाली हैं, शुभ करने वाली हैं, कल्याण करने वाली माता हैं आप, और यशस्वी जीवन बनाने वाली, यश देने वाली, कीर्ति बढ़ाने वाली हैं। ऐसी आ, माता को हम बार बार प्रणाम करते हैं। यह उनका ध्यान मंत्र है। और भैया उनके साथ साथ में आ, ये क्योंकि माता का रूप है, इसलिए आप जो है दुर्गा सती सप्तशती का जो मंत्र है ना, प्रार्थना का मंत्र है, या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ऐ जो सारे संसार में मात माता के रूप में जो विराजमान है, पूजी जाती है, ऐसी भगवती स्कंद माता को हम बार बार प्रणाम करते हैं, बार बार प्रणाम करते हैं।